सो और क्या हालचाल दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका the engineering geeks की कॉलेज रिव्यू सीरीज के एक नई वीडियो में। इस वीडियो में हम कॉलेज रिव्यू करने वाले हैं iit hyderabad का, जहाँ पे हम देखेंगे कि कॉलेज की प्लेसमेंट कैसी है, हॉस्टल कैसी है, मेस कैसी है, कैंपस कैसी है, और भी बहुत सारी चीजें हम कॉलेज के बारे में इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक बिना स्किप किए देखते रहिए। So hey guys, this is Prathmesh Laad and you watching the engineering geeks. तो मिलते हैं इंट्रो के बाद। तो इससे पहले कि हम वीडियो को स्टार्ट करें, मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो पीडीएफ आपको स्क्रीन पर दिख रही है इसको आप एक्सेस भी कर सकते हो। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर डाउनलोड कर लो, बिल्कुल फ्री है। बस बदले में नीचे जो लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है उसको दबा देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि आप ऐसी कॉलेज रिव्यू सीरीज की और वीडियोस देख पाओ। तो बस बढ़ते हैं वीडियो में आगे। तो सबसे पहले हम कॉलेज का ओवरव्यू देख लेते हैं। तो अगर हम iit hyderabad के ओवरव्यू की बात करें तो ये कॉलेज अपनी सर्विसेज दे रहा है 2008 से, मतलब काफ़ी नया कॉलेज है यार। अगर हम आईआईटीज़ के टर्म्स में देखें तो, क्योंकि बाकी आईआईटीज़ वहीं 10-20 साल पुराने हो चुके हैं और अभी 2008 में ही स्टैब्लिश हुआ है। ये काफ़ी अच्छी बात है इसकी, मतलब काफ़ी नया आईआईटी है ये। इसके बाद ये कॉलेज 2015 से अपनी सर्विसेज दे रहा है अपने परमानेंट कैंपस में, जो कि 576 एकड़ का है, जो कि है कांडी तेलंगाना में है। इसके बाद कैंपस की फोटो तो आप यहाँ पे देख ही सकते हो, कैसी रेड और व्हाइट कलर की बिल्डिंग है यार, सच में काफ़ी खूबसूरत लग रही है देखने में तो मतलब। और कैंपस की हम और बात करें तो कैंपस डिजाइन किया है पुणे बेस्ड अमेरिकन आर्किटेक्ट है, उसने डिजाइन किया। इसके अलावा इस कैंपस की एक और अच्छी बात क्या है कि ये कैंपस इंडिया का one of the best carbon neutral, energy efficient और सस्टेनेबल आर्किटेक्चर पे बेस्ड कैंपस है, जो कि इन्वायरमेंट के लिए यार काफ़ी अच्छा हो जाता है। तो ये बात मुझे यहाँ पे काफ़ी अच्छी लगी है। इसके साथ यहाँ पे कैंपस की और बात हम करें तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, स्टूडेंट और टीचर हाउसिंग डिवाइडेड है, अलग अलग है, मतलब स्टूडेंट की हाउसिंग अलग है और टीचर्स की हाउसिंग अलग है, हॉस्टल्स वगैरह जो भी होती है, फ्लैट वगैरह वो अलग अलग है। इसी के साथ गर्ल्स और बॉयज़ हॉस्टल भी अलग अलग रखे गए हैं इन्वायरमेंट को मेंटेन करने के लिए। तो यार मेरे जो भी आशिक दोस्त है, ये कॉलेज अपने लिए नहीं है यार, मतलब
कुछ भी, कुछ भी,
मतलब कुछ भी यार। ऐसा कौन सा कॉलेज होता है जहाँ पे गर्ल्स और बॉयज़ हॉस्टल सेम होते हैं, मतलब एक ही हॉस्टल में गर्ल्स भी रह रही है और बॉयज़ भी रह रहे हैं। अगर ऐसा कोई सा कॉलेज है तो मुझे नीचे comment करके ज़रूर बताना, मैंने तो नहीं सुना आज तक ऐसा कोई सा कॉलेज। पता नहीं क्यों कॉलेज वालों ने अपनी वेबसाइट पे इस चीज़ को मेंशन करके रखा था अलग से, तो मैंने भी अपनी पीडीएफ में डाल दिया, जस्ट ऐसा ही इग्नोर मारो इसको। इसके बाद बात करते हैं हम कॉलेज के कल्चरल फेस्ट की, कि यहाँ पे मौज मस्ती के लिए क्या होता है। तो हम कल्चरल फेस्ट की बात करें तो यहाँ पे हर साल इलान एंड एनविजन नाम का कल्चरल फेस्ट होता है, जो कि एनुअल टेक्नो कल्चरल फेस्ट है iit hyderabad का। इसका नाम एलन मस्क रख के गया था क्या यार? इन कॉलेजेस के कल्चरल फेस्ट के नाम इतने कॉम्प्लिकेटेड क्यों होते हैं, मुझे बिल्कुल भी नहीं पता है। एनीवेज छोड़ो, ये one of the best cultural fest है आंध्र प्रदेश और तेलंगाना का अभी तक का। यार आईआईटी का कल्चरल फेस्ट है यार, तो अच्छा तो होगा ही, इसमें कोई दो राय नहीं है। इसी के साथ यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे कैलाश खेर की फोटो आपको दिख रही होगी, मतलब बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज भी यहाँ पे परफॉर्म करने आते हैं इनके कल्चरल फेस्ट में। 3 दिन का होता है कल्चरल फेस्ट, बस यही है।
इसके बाद बढ़ते हैं हम कॉलेज की रैंकिंग्स की तरफ। तो एनआईआरएफ ने 2020 में इसको एट्थ रैंक दी थी इंजीनियरिंग में और 22 रैंक दी थी ओवरऑल कैटेगरी में। मतलब यार आप समझ रहे हो कि 2008 में ये कॉलेज स्टैब्लिश हुआ है और 2020 में इसके पास एट्थ रैंक है इंजीनियरिंग में, मतलब कितनी तेज़ी से ये कॉलेज ग्रो कर रहा है। और ये कॉलेज क्यों इतनी तेज़ी से ग्रो कर रहा है, इसके भी कुछ रीज़न है जो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो बस इस वीडियो को देखते रहो। इसके बाद कनेक्टिविटी की बात कर लेते हैं हम कि आप इस कॉलेज तक पहुँचोगे कैसे। तो कनेक्टिविटी के लिए आप अगर दी बाय फ्लाइट ट्रेवल कर रहे हो तो आपको नियरेस्ट एयरपोर्ट यहाँ पर पड़ेगा राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जो कि 65 किलोमीटर दूर है कॉलेज से। इसके अलावा आप अगर दी रेल से या ट्रेन से ट्रेवल कर रहे हो तो आपको नियरेस्ट रेलवे स्टेशन यहाँ पे पड़ेगा हैदराबाद डेक्कन रेलवे स्टेशन, जो कि 55 किलोमीटर दूर है कैंपस से। मतलब आप ट्रेन या फ्लाइट दोनों से ट्रेवल कर रहे हो तो दो ढाई घंटे में पहुंच जाओगे कैंपस ईजिली। तो यही सोच के निकलना अगर आप कैंपस तक जाने का सोच रहे हो तो कि वहाँ पे भी टाइम वगैरह कैलकुलेट कर लेना। इसके बाद मोड ऑफ एडमिशन की बात करते हो तो आप वही जो बाकी कॉलेजेस में होता है, बाकी आई में होता है, आपको jee mains देनी होगी, जेई एडवांस देनी होगी और जोसा की काउंसलिंग करानी होगी, फिर आप इस कॉलेज में जा सकते हो। इसके बाद फीस की बात कर लेते हैं तो फीस की बात हम करें तो यहाँ पे आपको अप्रोक्सीमेटली 1.5 लाख रुपीस पर सेमेस्टर फीस यहाँ पे आपको पे करना होगी, including hostel and mess fees. तो देखते हैं इसका रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट हमें कितनी जल्दी मिलता है। तो फीस आप देख ले तो तीन लाख रुपए पर ईयर आपको फीस लगेगी और चार सालों की फीस हम देख लेते हैं तो बारह लाख रुपए में आपका बीटेक यहाँ से कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद हम cut off and seat matrix देख लेते हैं कि कौन सी ब्रांच में कितनी सीट्स अवेलेबल है और उसका कट ऑफ क्या है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसी ब्रांच भी इस कॉलेज में अवेलेबल है, मतलब फुल फ्लेज ब्रांच अवेलेबल है, जो कि दूसरे आईआईटीज़ में नहीं होती है, माइनर ब्रांचेज होती होती भी है तो फुल फ्लेज ब्रांचेज नहीं होती। तो ये एक बड़ा रीज़न हो सकता है इस कॉलेज के इतनी जल्दी इंप्रूव करने का। काफ़ी इनोवेटिव नेचर है यार कॉलेज का, मतलब इनोवेशन को काफ़ी इंपॉर्टेंस देता है कॉलेज, इसके लिए भी ये कॉलेज इतनी तेज़ी से ग्रो कर रहा है। तो अगर हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात करें तो यहाँ पे जेंडर न्यूट्रल की सीट 17 है, रैंक आप देख सकते हैं ओपनिंग रैंक 478 है और क्लोजिंग रैंक 657 है। ऐसे यहाँ पे दूसरी ब्रांचेस भी है जैसे कि chemical engineering, civil engineering, computer science engineering, electrical engineering, engineering science, बहुत सारी है यार। आप यहाँ पे पढ़ लेना, मैं एक एक ब्रांच पढ़ूंगा और उसकी रैंक बताऊंगा तो यहाँ पे वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। हम देख लेते हैं कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग की हम बात करें तो जेंडर न्यूट्रल की सीट 39 है, ओपनिंग रैंक 203 है, क्लोजिंग रैंक 616 है। मतलब कितनी जल्दी कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग की सीट्स यहाँ पे फिल हो जाती है आप देख ही सकते हो। इसी के साथ इंजीनियरिंग साइंस भी है जिसकी जेंडर न्यूट्रल की सीट्स 4 है, ओपनिंग रैंक है 7674, क्लोजिंग रैंक है 7819। बाकी सारी आप यहाँ पर पढ़ लेना, बहुत सारी ब्रांचेस है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग वगैरह पढ़ लेना आप। इसके बाद हम बात करते हैं हॉस्टल की कि कॉलेज में हॉस्टल्स कैसी है। तो यहाँ पे आपको बॉयज़ और गर्ल्स हॉस्टल दोनों अवेलेबल हो जाएगी कॉलेज में। वन पर्सन ऑक्यूपेंसी है, जैसा कि हमने आईआईटी इंदौर की वीडियो में देखा था वैसा ही यहीं पे भी हॉस्टल का सेम सिस्टम है, वन पर्सन ऑक्यूपेंसी वाला सिस्टम है, मतलब एक रूम में एक ही बंदा या एक ही बंदी रहेगी। और आप यहाँ पे फोटो तो देख ही सकते हो, ये गर्ल्स हॉस्टल की फोटो है और ये बॉयज़ हॉस्टल की फोटो है। मतलब मेरे को पहली बार गर्ल्स हॉस्टल ज़्यादा मैसी देखने को मिल रही है बॉयज़ हॉस्टल से, पता नहीं ऐसा क्यों है बट है।
इसी के अलावा यहाँ पे आपको इंटरनेट वगैरह भी हॉस्टल में प्रोवाइड हो जाता है, वाईफाई वगैरह। तो यार ये तो मुझे अब कोई इस बात का सेंस नहीं लगता है कि वाईफाई कॉलेज में अवेलेबल है, क्योंकि जियो के आने के बाद तो यार सबके पास ही नेट होता है। पहले की बात अलग थी कि पहले कॉलेज वाले बोलते थे कि हमारे कॉलेज में वाईफाई अवेलेबल है, तो काफ़ी खुशी होती थी सुन के, लेकिन अब इतनी खुशी नहीं होती है। एनीवेज, इसके बाद हम बात कर लेते हैं PLACEMENTS की, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है किसी भी कॉलेज के लिए कि प्लेसमेंट कैसी है इस कॉलेज में, क्योंकि हमारा रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट यहाँ से निकलेगा या नहीं निकलेगा वो भी तो देखना बहुत ज़रूरी है। तो ऑब्वियसली यार आईआईटी है तो प्लेसमेंट तो अच्छी होगी ही इस कॉलेज की। देख लेते हैं कितनी अच्छी है। बाकी प्लेसमेंट रेट की हम बात करें तो 90% यहाँ पे सीएस में है और 75% ओवरऑल प्लेसमेंट रेट है इस कॉलेज का। इसका नंबर ऑफ ऑफर्स की बात करें तो 400 प्लस ऑफर्स यहाँ पे आते हैं। एवरेज सीटीसी हम देखें तो 26.64 एलपीए है, हाईएस्ट सीटीसी 47 एलपीए है। एवरेज सीटीसी ओवरऑल हम देखें तो 20 एलपीए है। और नंबर ऑफ इंटरनेशनल ऑफर्स कितना है इस कॉलेज में, जो कि 30 है, और नंबर ऑफ पीपीओज कितना है, जो कि 37 है। पीपीओ जिन लोगों को नहीं पता कि पीपीओ क्या होता है वो मेरी इंटर्नशिप वाली वीडियो देख लेना, उससे आपको क्लियर हो जाएगा कि पीपीओ क्या होता है। इसके अलावा हम टॉप रिक्रूटर्स की बात करें तो Accenture, D Shaw, Oracle, Microsoft, Amazon, Goldman Sachs, सारी बड़ी बड़ी कंपनियां यहाँ पे आ चुकी है। आप मतलब जिस भी बड़ी कंपनी का नाम लोगे वो इस कॉलेज में आती है, ये समझ लो। तो अगर हम रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट की बात करें तो यार आप देख सकते हो 12 लाख रुपए में आपकी इंजीनियरिंग होगी, और अगर आप किसी भी ब्रांच से करते हो तो एवरेज सीटीसी ही 20 एलपीए हो रहा है। ओवरऑल भी हम देखें तो मतलब विद इन 1 ईयर आपका रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट सारा निकल जाएगा जितना भी आपने कॉलेज में लगाया है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है यहाँ पे। इसके अलावा इंफ्रास्ट्रक्चर एंड फैसिलिटीज़ की हम बात कर ले तो इस कॉलेज में हॉस्टल है, जैसे कि बात हमने करी ली है, बॉयज़ हॉस्टल में बेड है 1342, गर्ल्स हॉस्टल में बेड है 350। इसके अलावा कैफेटेरिया है कॉलेज में, जिसमें कि आपको वेज और नॉन वेज दोनों फूड अवेलेबल हो जाते हैं। हाइजेनिक है काफ़ी, ये अच्छी बात है। इसके अलावा स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स है, यहाँ पे आप देख सकते हो badminton court, basketball court, cricket ground है, फुटबॉल है, स्विमिंग पूल है, टेनिस कोर्ट है, वाईफाई कैंपस यहाँ पे मिल जाता है आपको। एसी क्लासरूम्स है, ये मुझे काफ़ी अच्छी बात लगी यार कि कॉलेज में एसी क्लासरूम्स है, लाइब्रेरी है, लैब्स है, जिम है, हॉस्पिटल एंड मेडिकल फैसिलिटीज़ है, शटल सर्विस है, ऑडिटोरियम है। मतलब जो जो चीज़ें एक टिपिकल से इंजीनियरिंग कॉलेज में होती है वो सारी है। इसके अलावा यहाँ पे एसी क्लासरूम से ये चीज़ मुझे अच्छी लगी कि सारे क्लासरूम से में एसी वगैरह भी अवेलेबल है। मतलब आपके कंफर्ट को भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस यहाँ पे दी जाती है। तो आप जितनी मेहनत कोटा या इंदौर वगैरह में कर रहे हो जेई की प्रिपरेशन के लिए यार, उतना आपको वसूल भी होने वाला है। तो बस यही सोच के मेहनत करते रहो, मिल जाएगा आपको भी आईआईटी अगर अच्छे से आप मेहनत करोगे तो। तो बस यही सारी चीज़ें थी यार इस कॉलेज के बारे में। अब बात कर लेते हैं कि कॉलेज इतनी तेज़ी से ग्रो क्यों कर रहा है, क्योंकि आपने पहली चीज़ तो देखी ली कि इस कॉलेज में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसी स्पेशलाइजेशन को भी फुल फ्लेज ब्रांच बना के रखा गया है, जो कि बहुत अच्छी बात है। मतलब इनोवेशन को एक कॉलेज बहुत इंपॉर्टेंस दे रहा है, यही है कि इसका बहुत बड़ा रीज़न हो सकता है इतनी तेज़ी से ग्रो करने का। इसके साथ साथ यहाँ पे जैपनीज कोलेबोरेशन भी है, मतलब आप जैपनीज फैकल्टीज से भी पढ़ रहे होंगे अपने कॉलेज ड्यूरेशन में, तो आपको एक फॉरेन इन्वायरमेंट भी यहाँ पे मिल जाएगा। इसके अलावा ये कॉलेज इन्वायरमेंट पे भी काफ़ी ध्यान देता है, मतलब स्टूडेंट के कंफर्ट के साथ साथ इन्वायरमेंट पे भी बहुत ज़्यादा ध्यान देता है। आपने देखा कार्बन न्यूट्रल और एनर्जी एफिशिएंट और सस्टेनेबल आर्किटेक्चर पे बेस्ड यहाँ का कैंपस है।
तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है, बस यही रीज़न हो सकते हैं। और अगर यदि आप कट ऑफ की बात हम करें तो आप पिछले कुछ सालों से इस साल का कट ऑफ देखेंगे तो यार काफ़ी डिफरेंस आ चुका है। मतलब स्टूडेंट को ये कॉलेज अपनी ओर काफ़ी अट्रैक्ट कर रहा है और आप भी इस कॉलेज को एज ए ऑप्शन ले सकते हैं। अगर आपकी जेई एडवांस क्लियर है और आप आईआईटीज़ के लिए काउंसलिंग करवा रहे हैं तो इस कॉलेज को भी एक ऑप्शन चूज कर सकते हैं। ये कॉलेज नया है बाकी आईआईटी से, लेकिन यार ये काफ़ी तेज़ी से ग्रो कर रहा है, ये इस कॉलेज की बहुत अच्छी बात है, तो आप भी इस कॉलेज को एज ए ऑप्शन ले सकते हैं। So yeah that's it for today's video. इस वीडियो में हमने बात करी iit hyderabad के बारे में। आपको वीडियो कैसी लगी मुझे comment सेक्शन में बताना मत भूलिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आप और ऐसी कॉलेज रिव्यू वीडियोस हमारे चैनल पर देख पाएँ। और आपने हमारे instagram page को फॉलो नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके फॉलो कर लो, मैं वहीं पर लेटेस्ट अपडेट वीडियो से रिलेटेड डालते रहता हूँ। इसी के साथ मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.